Hello everyone, welcome to Chahal Academy. This is Anubhav Deepani, faculty at Chahal. हमारे पिछले वीडियोस अगर आपने UPSC Prelims के एनालिसिस के देखे होंगे तो आप लोगों को ये बहुत अच्छे से पता होगा कि अब हम इस सीरीज को कंटिन्यू कर चुके हैं जिसमें हम लोगों ने ज्योग्राफी के अलावा दूसरे सब्जेक्ट्स का भी एनालिसिस UPSC Prelims का स्टार्ट कर दिया है जो टेंथ ऑफ अक्टूबर 2021 को हुई थी। इस सीरीज या इस वीडियोस में बेसिकली हम UPSC के प्रीलिम्स के जो सही आंसर्स हैं उनके एक्सप्लेनेशन के साथ आप लोगों के साथ सामने होते हैं। चलिए आज का जो हमारा वीडियो रहने वाला है वो UPSC के प्रीलिम्स 2021 में जो इकोनॉमी के क्वेश्चन है उसके बारे में हम लोग एनालिसिस स्टार्ट करने वाले हैं। चलिए अब पहला हम लोग क्वेश्चन देखते हैं UPSC का जो इकोनॉमी में पूछा गया था। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। यहाँ पर तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं, कौन सा सही है कौन सा गलत है उसके बारे में बताना है। Statement number one is the governor of the Reserve Bank of India is appointed by the central government. पहला पूछा गया कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का बेसिकली जो गवर्नर होता है क्या उसे सेंट्रल गवर्नमेंट ही अपॉइंट करती है, तो सीधी सी बात है कि ये वाला जो स्टेटमेंट है वो पूरी तरीके से करेक्ट है। Certain provisions in the constitution of India give the central government the right to issue directions to the RBI in public interest. और थर्ड हम लोग यहाँ पर स्टेटमेंट देखते हैं अपना, the governor of the RBI draws his power from RBI act. तो तीसरा भी यहाँ पर सही लग रहा है, सेकंड के बारे में थोड़ा सा डाउट है। एग्जैक्टली जो आपको करेक्ट आंसर यहाँ पर देखने को मिलेगा that is gonna be your option number three C, that is one and three. अब इसका हम लोग यहाँ पर एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। सी, आरबीआई का जो गवर्नर है उसे सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ही अपॉइंट किया जाता है, जो Reserve Bank of India Act 1934 के अंडर आता है, इसीलिए यहां पर पहला स्टेटमेंट सही कहा जा रहा है। लेकिन अगर आप सेक्शन 7 देखते हैं आरबीआई एक्ट का, so government can issue direction directions to RBI but not under Indian constitution. Indian constitution के अंडर वो डायरेक्शंस जो हैं वो जाहिर नहीं किए जा सकते, बताए नहीं जा सकते, आरबीआई एक्ट के सेक्शन 7 के अंदर बताए जा सकते हैं। इस वजह से जो सेकंड स्टेटमेंट है वो पूरी तरीके से गलत हो जाएगा। और थर्ड तो ऑब्वियसली सही है ही कि आरबीआई जो है वो अपनी पावर्स आरबीआई एक्ट 1934 के अंडर ही लेता है। चलिए नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन की तरफ आते हैं। क्वेश्चन नंबर 52 था, हम लोग यहाँ पर फिलहाल सेट डी देख रहे हैं, right. Okay, so 52 was with reference to casual workers employed in India. Consider the following statement. यहां पर बेसिकली जो तीनों के तीनों ऑप्शंस हैं वो आपको सही दिखेंगे। क्यों? क्योंकि यहां पर पूछा गया है कि जितने भी कैजुअल वर्कर्स हैं वो एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड के कवरेज के अंडर आते हैं कि नहीं आते हैं। बिल्कुल सही है, सारे के सारे कैजुअल वर्कर्स प्रोविडेंट फंड के अंडर आते हैं। जितने भी कैजुअल वर्कर्स हैं वो सारे के सारे regular working hours and over time payment के अंडर आते हैं कि नहीं, ये भी बिल्कुल सही है। प्लस तीसरा, the government can buy by a notification specify that an establishment or industry shall pay wages only through its bank account. Obviously बात है, जनधन योजना इंप्लीमेंट हो चुकी है, तो जितनी भी चीजें हैं जो पेमेंट होगी वो पूरी की पूरी बैंक अकाउंट के माध्यम से ही उसी के थ्रू यहाँ पर होगी। सो, जो तीनों ऑप्शन है आपके डी वन टू थ्री, ये तीनों यहाँ पर सही होंगे। एक्सप्लेनेशन हम लोग इसमें देख लेते हैं, नाम इस पे क्वेश्चन में कहीं पर भी लिखा नहीं गया था, बट ये कोड ऑन वेजेस 2019 की बात करता है, जिसमें ये कहा गया है वेजेस कोड 2019 में कि जितने भी कैजुअल वर्कर्स हैं वो सारे के सारे प्रोविडेंट फंड के अंडर आते हैं, रेगुलर उनके वर्किंग आवर्स होते हैं, प्लस जो उनको पेमेंट दी जाती है वो बैंक अकाउंट के थ्रू दी जाएगी, चाहे वो कॉइन्स में हो, करेंसी नोट्स में हो, चेक में हो, या फिर क्रेडिट में हो, या फिर इलेक्ट्रॉनिक मोड में हो। तो ये तीनों के तीनों जो है वो सही हैं। चलिए नेक्स्ट आते हैं हम लोग फिफ्टी थर्ड क्वेश्चन पे, which among the following steps is most likely to be taken at time of economic recession. See economic recession basically हम जानते हैं कि क्या होता है। अगर इकोनॉमिक रिसेशन आपको समझना है तो आपको बिजनेस साइकिल के बारे में समझना होगा। फॉर एग्जाम्पल ये वो एवरेज लाइन है जहां पर इकोनॉमी चल रही है, तो अगर आप बहुत हाई लेवल पे आ जाते हैं तो ये कहलाता है आपकी इकोनॉमी का पीक। लेकिन अगर आप डाउनवर्ड्स जाने लगते हैं तो ये वाला जो रीजन होता है, ये वाला जो सीन होता है, इसे हम लोग रिसेशन कहते हैं। जब आप अपने पीक पे रहते हो इकोनॉमी के, एंड देन फिर आपका डाउनफॉल शुरू होता है, लेकिन फिर जब आप और बहुत ज्यादा नीचे चले जाते हो तो यहां पर आपका डिप्रेशन इकोनॉमी का शुरू हो जाता है। देन लेकिन फिर आप वापस इकोनॉमी में आते हो तो ये वाला जो प्रोसेस है जहां पर आप रिकवर कर रहे हो, ऑब्वियसली उसको रिकवरी ही कहेंगे, ठीक है। फिर आता है आपका बूम, जब आप पूरी तरीके से रिकवर करते हो, एंड देन फिर फाइनली पीक आता है, एंड देन फिर अगेन रिसेशन आता है। तो ये जो साइकिल है इसे हम बिजनेस साइकिल कहते हैं। तो रिसेशन जब आप पीक के बाद थोड़ा सा डाउनफॉल में आते हैं, ठीक। इस क्वेश्चन के लिए ये समझना जरूरी था। तो यहां पर यह पूछा गया है कि कौन से ऐसे स्टेप्स हैं, I am so sorry, कौन से ऐसे स्टेप्स हैं जो इकोनॉमिक रिसेशन के टाइम पर गवर्नमेंट के द्वारा लिए जाते हैं। तो अगर आप यहाँ पे सारे देखते हैं तो पहला क्या है, कहा गया है cut in tax rates accompanied by increase in interest rate. Tax अगर आप कट कर देंगे या इंक्रीज रेट बढ़ा देंगे तो सीधी सी बात है कि लोग और पैसा खर्च नहीं करेंगे। रिसेशन का मतलब है कि मार्केट में मनी फ्लो कम है, गवर्नमेंट ये चाहती है कि मार्केट में ज्यादा पैसा आए, लोग ज्यादा पैसा खर्च करें, तो अगर आप इंटरेस्ट रेट बढ़ा देंगे तो ऑब्वियसली लोग और कम पैसा खर्च करने लगेंगे, तो वो रिसेशन कभी ठीक हो ही नहीं पाएगा। Second is increase in expenditure on public project, ये वाला आपका एक सही लग रहा है, ठीक है, फिलहाल के लिए सही लग रहा है। तो अगर पब्लिक प्रोजेक्ट जो है, अगर गवर्नमेंट उस पर खर्चा करना शुरू कर देगी, दैट मींस मार्केट में पैसा आएगा, इन्वेस्टमेंट आएगा और रिसेशन से उभरा जा सकता है। Increase in tax rates accompanied by reduction in interest rate, आपने इंटरेस्ट रेट तो घटा दिया लेकिन टैक्स रेट क्या किया आपने, बढ़ा दिया, तो यानी लोगों के पास फिर कम पैसा बच रहा है, तो वो फिर पैसा खर्च नहीं कर पाएंगे, मार्केट में फिर पैसा नहीं आ पाएगा, तो उस हिसाब से ये वाला स्टेटमेंट भी आपका गलत हो गया। और एक्सपेंडिचर ऑन पब्लिक projects. ठीक, रिडक्शन ऑफ एक्सपेंडिचर, तो अगर आप रिडक्शन कर देंगे पब्लिक एक्सपेंडिचर में तो यानी गवर्नमेंट कम पैसा खर्च कर रही है पब्लिक एक्सपेंडिचर पे, यानी गवर्नमेंट मार्केट में और कम पैसा ला रही है। तो स्टेटमेंट नंबर ए, सी और डी देखते हैं, तो जिस इन तीनों स्टेटमेंट से मार्केट में पैसा कम होता है, लेकिन जो स्टेटमेंट नंबर बी है, जो पब्लिक एक्सपेंडिचर में खर्चा किया जा रहा है गवर्नमेंट के थ्रू, उसमें मार्केट में पैसा बढ़ रहा है। तो जब आप मार्केट में पैसा बढ़ाओगे, मनी फ्लो को इंक्रीज करोगे, तभी तो आपका रिसेशन खत्म होगा, राइट। ये जो मैंने एक्सप्लेनेशन दिया उसी के बारे में यहां पर कहा गया। चलिए नेक्स्ट आते हैं हम लोग। <clears throat> Consider the following statement. Other things remain un, uh, remaining unchanged, market demand for a good might increase if number one, price of its substitute increases. Number two, price of its complete increases. Number three, the goods is an inferior good and income of the consumers increases and its price falls. इसमें यह पूछा जा रहा है अगर सारी की सारी चीजें बिल्कुल भी नहीं बदली जाती हैं, other things remaining unchanged, market demand for a goods might increase if, जितने भी फैक्टर्स होते हैं किसी सामान के ज्यादा बिकने के लिए, अगर वो सारे के सारे फैक्टर वैसे के वैसे ही हैं, बिना बदले हुए हैं, लेकिन फिर भी उस सामान की जो डिमांड है, उस गुड्स की जो डिमांड है, अगर वो बढ़ गई, बढ़ गई मार्केट में, यहाँ पर गुड्स होना चाहिए, I am really sorry, goods की डिमांड अगर बढ़ गई मार्केट में, तो इसमें से कौन से रीजन उसके हो सकते हैं? Price of its substitute increase. मान लीजिए कोई आप एक नॉर्मल सा शैम्पू यूज करते हैं, उसके बदले में कंपटीशन वाला एक शैम्पू है, सेम क्वालिटी है, सेम सब कुछ है और प्राइस भी एक लेवल पे सेम था, लेकिन जो सब्सटीट्यूट वाला शैम्पू है या कंडीशनर है, अगर उसकी प्राइस बढ़ जाती है तो आप सस्ता खरीदेंगे कि महंगा खरीदेंगे? ऑब्वियसली बात है कि आप सस्ता खरीदेंगे, क्योंकि क्वालिटी तो वो सारी की सारी सेम ही दे रहा है। तो जो सस्ता वाला रहेगा उसका क्या होगा, उसकी वजह से उसकी डिमांड बढ़ जाएगी। तो यहाँ पर जो स्टेटमेंट नंबर वन है वो पूरी तरीके से सही लग रहा है। तो अब यहाँ पर इस ऑप्शन में देखिए कि कहां पर आपका वन नहीं है, तो बी में आपका वन नहीं है, यानी बी तो सीधे तौर पर क्या हो गया सर, एलिमिनेट हो गया। ठीक, अब price of its complement increases, यहां पर कॉम्प्लीमेंट की बात नहीं, सब्स्टिट्यूट ज्यादा अच्छा लग रहा था, कॉम्प्लीमेंट वैसे भी उसको उतना कवर अप नहीं कर पाएगा। The goods is an inferior good and income of the consumer increases, नहीं, ये भी जरूरी नहीं लग रहा है। चौथा एक लग रहा है इट्स प्राइस फॉल्स, अगर वो पर्टिकुलर गुड्स जिसकी बिक्री ऑलरेडी ज्यादा थी उसकी कीमत अगर अपने आप थोड़ी सी कम हो जाती है और क्वालिटी वही की वही मेंटेन रहती है, तो बेसिकली चौथा भी स्टेटमेंट इस तरीके से सही लग रहा है। दूसरा और तीसरा इज द रॉन्ग वन, यहां पर पहला और चौथा would be the correct answer. इसका एक्सप्लेनेशन थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं। See, market demand for a goods increase when price of its substitute increase, पहला स्टेटमेंट सही है जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया।
Market demand for a goods decrease when cost of complement increase because it causes increase in the cost of use of goods. सीधी सी बात है, जो यहाँ पे सेकंड स्टेटमेंट अगर आप देखते हैं, कॉम्प्लीमेंट जो है अगर वो बढ़ जाता है, मतलब वो गुड्स को बनाने में, वो सामान को बनाने में जो इंग्रेडिएंट्स यूज हो रहे हैं, अगर उसकी प्राइस बढ़ जाती है तो सीधी सी बात है जो फाइनल वैल्यू रहेगी उस सामान की, उस शैम्पू या कंडीशनर की, तो वो भी क्या होगी सर, वो भी बढ़ जाएगी। तो यहाँ पर सेकेंड अगर आप गलत देखते हैं तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर बी और डी आपका दोनों एलिमिनेट हो जाता है और वन को हम लोग सही मान चुके हैं और थर्ड और फोर्थ ही बचता है। थर्ड स्टेटमेंट पे आते हैं, in case of increasing the income of consumers demand for inferior goods decreases. तो तीसरा स्टेटमेंट गलत हो गया, बचा आपके पास चौथा statement. At the end of the day one and four are correct. चलिए नेक्स्ट पे हम लोग आते हैं, with reference to urban cooperative banks in India consider the following statement. जो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स होते हैं उससे रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट्स हमें दिए गए हैं, तीन स्टेटमेंट है, कौन सा सही है कौन सा गलत है यहाँ पर देखने की कोशिश कर रही है। Number one is they are supervised and regulated by local boards set up by the state government. इसमें यह पूछा गया है कि जो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है उन्हें स्टेट गवर्नमेंट ही सुपरवाइज करती है, रेगुलेट करती है क्या। Second is they can issue equity shares and preference shares, ये शेयर्स भी प्रोवाइड कर सकते हैं क्या। They were about, uh, they were brought under the purview of the Banking Regulation Act 1949 through an amendment in 1966. तो इसमें पूछा गया कि ये जो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट के अंडर ये अर्बन कोऑपरेटिव बैंक 1949 में लाया गया था और इसमें अमेंडमेंट 1966 में किया गया था। यहां पर आंसर ये दे रहा है, हमने दिया है कि सेकंड और थर्ड यहां पर राइट है और पहला वाला गलत है। अब देखते हैं इसका थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन। जो पहला स्टेटमेंट है आपका वो गलत इसलिए है because large cooperative banks with paid up share capital and reserves of rupees 1 lakh were brought under the purview of the Banking Regulation Act 1949 with effect from 1st of March 1966 and within the ambit of the Reserve Bank supervision. This marked the beginning of an era of duality of control of this bank. Banking related functions भी इसमें दिए गए हैं। तो यहां पर ये जो कहा गया है कि इन्हें, अ, स्टेट बैंक या लोकल बोर्ड्स के द्वारा सेटअप किया जाता है या सुपरवाइज किया जाता है या रेगुलेट किया जाता है, ये पूरी तरीके से गलत है, क्योंकि ये जो कोऑपरेटिव बैंक है वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के एक्ट के 1949 के अंडर ही आते हैं। तो पहला स्टेटमेंट यहां पर सीधे तौर पर गलत है। तो अगर आप पहले स्टेटमेंट को गलत मानते हैं और एलिमिनेट करने की कोशिश करते हैं तो at the end of the day आपके पास ऑप्शन नंबर सिर्फ बी ही बचता है, 2 3। तो एलिमिनेशन से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो रही है यहाँ पर। नेक्स्ट आते हैं, Indian government bond yields are influenced by which of the following. जो इंडियन गवर्नमेंट के बॉन्ड्स होते हैं, बॉन्ड यील्ड्स होते हैं, वो किस चीज से इन्फ्लुएंस होते हैं, किस चीज से इफेक्ट पड़ता है उनपे।
Action of the US Federal Reserve, action of the Reserve Bank of India, inflation and short term interest rates. तीनों के तीनों से इफेक्ट पड़ता है। वन टू थ्री तीनों यहां पर सही ऑप्शन है। क्यों है, एक्सप्लेनेशन देखते हैं। Bond yields in India are affected by number one, there are several economic factors that impact the treasury yield such as interest rate, inflation और इकोनॉमिक ग्रोथ। जो बॉन्ड यील्ड्स होते हैं वो इकोनॉमिक ग्रोथ से भी इफेक्ट होते हैं, इन्फ्लेशन यानी कि महंगाई से भी इफेक्ट होते हैं, और जो इंटरेस्ट रेट्स होते हैं, जो ब्याज दर होती है, उससे भी इफेक्ट होते हैं। The major factors affecting the yields are monetary policy of RBI, specially course of interest rates. Obviously again हम लोग फिर से यहीं पे बात करें कि इंटरेस्ट रेट की बात करें तो फिस्कल पॉलिसी भी यहाँ पर इंक्लूड होगी ही होगी, तो उसमें तीनों के तीनों से इफेक्ट पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। Foreign currency convertible bonds, foreign institutional investment with certain conditions, global depository receipts, non-resident external deposits. इन चारों में से कौन सा ऐसा पॉइंट है जिसे फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में एफडीआई में इंक्लूड आप लोग कर सकते हो, राइट? इसका एक्सप्लेनेशन भी हम लोगों ने यहां पर दिया है। अगर आप यहां पर देखें तो हम लोगों ने जो सही आंसर हमारे हिसाब से है दैट इज टू एंड फोर। क्यों, देखते हैं। सी, सबसे पहले आप सेकंड स्टेटमेंट को देखिए, foreign institutional investment with certain conditions. तो यहां पर बेसिकली एक बहुत बैलेंस्ड सिचुएशन की बात की जा रही है कि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट जो है उसको हम लोग एफडीआई में लाएंगे सर्टेन कंडीशंस पे, मतलब यहां पर गवर्नमेंट का कंट्रोल रहेगा। अगर ये बोल देता विदाउट सर्टेन कंडीशंस, बहुत ज्यादा एक्सट्रीम लेवल पर अगर ले जाता तो ये ऑटोमेटिकली गलत हो जाता, लेकिन यहां पर विद सर्टेन कंडीशंस बोल रहा है, इसलिए हम यहां पर सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही मान सकते हैं। सेकंड स्टेटमेंट सही मानने पर आपका जो बी और डी है वो ऑटोमेटिकली एलिमिनेट हो जाता है, क्योंकि यहां पर सेकंड स्टेटमेंट नहीं है। अब यहां पर आते हैं सेकंड स्टेटमेंट में, ठीक। तो सेकंड स्टेटमेंट अगर आप सही मानते हैं तो आपका ए और सी बचता है। Next, non resident external deposit, इसमें ऑलरेडी एफडीआई है तो यहां पर आप फोर्थ सही मान सकते हो। फॉरेन करेंसी कन्वर्टेबल बॉन्ड्स को हम लोग बिल्कुल सही नहीं मान सकते, ये काइंड ऑफ ब्लंडर हो सकता है, ठीक है। और ग्लोबल ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसीप्ट्स में भी गवर्नमेंट ने फिलहाल के लिए मना कर रखा है। तो अगर आप सेकंड और फोर्थ को एलिमिनेशन मेथड से भी लेते हैं तो आपका जो थर्ड ऑप्शन है वो पूरी तरीके से सही आ जाता है। एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं इसका थोड़ा। FII, that is foreign investment in Indian securities, has also been made possible through purchase of global depository receipt, foreign currency convertible bonds and foreign currency bonds issued by Indian issuers which are listed, traded and settled overseas. तो यहाँ पर सीधे से लिखा है कि जो करेंसी एक्सचेंज करने वाला पूरा का पूरा प्रोग्राम है उसको ओवरसीज लेवल पे ही सेटल uh, किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। यहाँ पर Consider the following statements with effect of devaluation of a currency is that it is necessary, improves the competitiveness of the domestic export in the foreign markets, increases the foreign value of domestic currency, improves the trade balance. इसमें ये पूछा जा रहा है कि अगर आप अपनी करेंसी को डिवैल्यूएट कर देते हो, मतलब आप अपनी करेंसी की वैल्यू कम कर देते हो, उसकी कीमत कम कर देते हो, गिरा देते हो अपनी कीमत को। जैसे मान लीजिए अगर एक डॉलर बराबर सत्तर रुपए, और अगर आपने इसको अस्सी कर दिया तो ये क्या हो गया सर? ये कहलाता है आपका डीवैल्यूएशन कहलाता है। ठीक है सर, फेयर इनफ। तो अगर आपने इसको कम कर दिया है तो क्या होगा? The effect of devaluation of a currency is that it necessarily improves the competitiveness of the domestic export in the foreign market. Sir बिल्कुल सही है, बिल्कुल लॉजिकल है। पहले सत्तर रुपए की चीज खरीदने के लिए बाहर के लोगों को एक, अ, एक डॉलर खर्च करना पड़ रहा था, लेकिन अब उसी एक डॉलर में अस्सी रुपए की चीज वो इंडिया से खरीद सकते हैं। तो सीधी सी बात है, उतने ही पैसे में ज्यादा सामान मंगा सकते हैं, तो एक्सपोर्ट यहाँ पर बढ़ेगा। तो यानी यहाँ पर जो हमारा, अ, ऑप्शन नंबर वन है वो पूरी तरीके से सही है। अगर ऑप्शन नंबर वन है तो एलिमिनेशन से आप देखिए सी और डी यहाँ पर पूरी तरीके से हट गया। अब सेकंड स्टेटमेंट पे बात आ गई, increases the foreign value of domestic currency. ये तो बहुत ही इलॉजिकल हो गया, क्योंकि आपने ऊपर ही लिखा है यहाँ पर कि डिवैल्यूएशन आप कर रहे हो, तो डिवैल्यूएशन कर रहे हो तो फॉरेन वैल्यू में बेसिकली इंक्रीज होगा कैसे? तो सेकंड स्टेटमेंट गलत है। तो बचा हमारे पास क्या सर? ओनली वन, और यही हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा, राइट। जो चीज मैंने आपको एक्सप्लेन की ये वही है, आप चाहें तो वीडियो पॉज करके इसको देख सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं हम लोग, which one of the following effects of creation of black money in India has been the main cause of worry of the government. Black money जो है इंडिया में बहुत बड़ी प्रॉब्लम है गवर्नमेंट के लिए। तो गवर्नमेंट को ब्लैक मनी से दिक्कत तो है, लेकिन सबसे ज्यादा दिक्कत जो है इन चारों पॉइंट्स में किसके साथ है? Number one, diversion of resources to the purchase of real estate and investment in luxury housing. लोग ब्लैक मनी जमा करते हैं, रियल एस्टेट खरीद लेते हैं और लग्जरी हाउसिंग लेते हैं। चलिए ठीक है, इसको होल्ड पे रखते हैं फिलहाल के लिए, क्योंकि चारों को ही कंपेयर करना है। Second statement is investment in unproductive activities and purchase of precious stones, jewelry, gold. मतलब ये ए और बी एक जैसे ही लग रहा है। सरकार बेसिकली इस चीज के लिए परेशान है कि लोग ब्लैक मनी जमा कर रहे हैं और फिर बहुत सारा property, jewellery, <coughs> I am so sorry, ये सब जमा कर रहे हैं। फिलहाल के लिए इसको छोड़ देते हैं कंपेयर करने के लिए। ऑप्शन नंबर सी पे आते हैं, large donation to political parties and growth of regionalism. Government को ये लग रहा है कि अगर लोग ब्लैक मनी जमा करते हैं तो पॉलिटिकल पार्टी को क्या करते हैं, बहुत सारा पैसा देते हैं, उससे फिर और करप्शन बढ़ता है। और चौथा अगर आप देखते हैं तो इसमें लिखा है loss of revenue to the state exchequer due to tax evasion. इन चारों में से सबसे ज्यादा लॉजिकल जो है वो डी स्टेटमेंट लग रहा है, क्योंकि गवर्नमेंट को ब्लैक मनी के साथ सबसे बड़ी ये प्रॉब्लम है कि अगर ब्लैक मनी बहुत ज्यादा जमा हो रही है, that means वो ब्लैक मनी वो मनी है जिसका अकाउंट गवर्नमेंट के पास अवेलेबल नहीं है। अगर उसका अकाउंट गवर्नमेंट के पास अवेलेबल नहीं है तो लोग टैक्स पे नहीं करेंगे। उससे बेसिकली जो हमारा कंसोलिडेटेड फंड है, सरकारी खजाना है, उसमें पैसा कम आएगा, गवर्नमेंट के पास पैसा कम रहेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कम होगा और इकोनॉमी स्लो ग्रोथ करेगी। तो चारों अगर आप ऑप्शन को कंपेयर करने की कोशिश करते हैं तो जो डी ऑप्शन है वो सबसे ज्यादा लॉजिकल यहाँ पर साउंड करता है। ब्लैक मनी सेम एक्सप्लेनेशन जो मैंने आपको दिया। चलिए नेक्स्ट आते हैं, which one of the following is likely to be the most inflationary in its इफेक्ट। अब ये चार ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने दिए हैं। यहां पर ये पूछा जा रहा है कि इन चार ऑप्शन में से कौन सी वो कंडीशन हो सकती है जिसकी वजह से महंगाई, इन्फ्लेशन सबसे ज्यादा बढ़ सकता है। सबसे पहले हम लोग देखते हैं किससे ज्यादा बढ़ सकता है। रिपेमेंट ऑफ पब्लिक डेप्ट, इससे महंगाई ठीक है कभी-कभी बढ़ती है, हम लोग इसको कैपिटल एक्सपेंडिचर में ले सकते हैं, लेकिन पब्लिक डेप्ट तो देना जरूरी है। तो ये थोड़ा सा इलॉजिकल लग रहा है क्योंकि ये तो गवर्नमेंट को करना ही पड़ेगा ना, तो ये गलत है। पब-, आपने उधार लिया है, ऑब्वियसली डेप्ट है आप पे, तो आपको पे करना ही पड़ेगा। Borrowing from the public to finance a budget deficit, government ये भी करती है, ये भी थोड़ा इलॉजिकल लग रहा है, ये तो ट्रेडिशनली है। सीधी सी बात है कि हम लोग, अ, फाइनेंस बजट डेफिसिट को, अ, फुलफिल करने के लिए, मतलब बजट हमारा निकला है, कमाया हमने कम और खर्च हमने ज्यादा कर दिया, तो हम माइनस में चले गए। वो माइनस को जीरो पे लाने के लिए, न्यूट्रल करने के लिए हमको पैसा उठाना पड़ता है मार्केट से। तो ठीक है, महंगाई पे थोड़ा बहुत इफेक्ट पड़ भी जाएगा, लेकिन इग्नोरेबल है, गवर्नमेंट इसको कवर अप कर लेगी। तो पहला और दूसरा स्टेटमेंट तो साफ तौर पे गलत लग रहा है, इलॉजिकल लग रहा है। थर्ड देखते हैं, borrowing from the banks to finance a budget deficit. नहीं, गवर्नमेंट ये भी करती है, हम लोग गवर्नमेंट जो है वो बैंक से तो पैसा लेती है ना अगर उसको डेफिसिट करना है तो। नेक्स्ट देखते हैं, creation of new money to finance budget deficit. अब आपका बजट डेफिसिट हो गया तो आप पब्लिक से पैसा नहीं ले रहे हो, बैंक से पैसा नहीं ले रहे हो, आपने नोट छाप दिया, आपने करेंसी छाप दी, उससे बेसिकली क्या होता है कि करेंसी की वैल्यू कम हो जाती है और महंगाई बढ़ जाती है। तो यहां पर जो चौथा स्टेटमेंट है वो लग रहा है दैट ज्यादा गलत है, मतलब महंगाई के लिए ज्यादा जिम्मेदार है। ठीक है, चलिए हम लोग नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। The money multiplier in an economy increase with which one of the following. जो मनी मल्टीप्लायर है वो इनमें से किसकी वजह से होता है। पहले मनी मल्टीप्लायर हम लोग डेफिनेशन देख लेते हैं यहाँ पर, फिर एक्सप्लेनेशन पे हम लोग आएंगे आंसर पे। Money multiplier sometime also called as monetary multiplier. It measures effects that a change in a bank's required reserves has no overall on overall money supply of an economy. Money is multiplied when people habit to deposit extra money in bank. तो एक्सप्लेनेशन से हमें ये पता चलता है कि जो मनी मल्टीप्लायर है वो तब माना जाता है जब लोगों की ये हैबिट होती है, आदत होती है कि वो बैंक में ज्यादा पैसा जमा करें। अब इन चारों को भी हम लोग वैसे एक बार कंपेयर करके देख लेते हैं। Increase in the cash reserve ratio in banks, जो सीआरआर होता है उसका कोई मतलब लेना देना नहीं है। स्टैच्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो एसएलआर, हम सभी लोगों ने इकोनॉमिक्स की बहुत बेसिक्स में पढ़ा है, इसको हमारे, अ, मॉनेटरी पॉलिसी के अंडर ही आता है, तो ये भी लग, ठीक नहीं लग रहा। Increase in the population of country नहीं। तीसरा वाला increase in the banking habit of people, सीधी सी बात है कि लोग अगर बैंक में जाएंगे, इन्वेस्ट करेंगे, पैसा बैंक को देंगे तो बैंक भी गवर्नमेंट, बैंक के थ्रू वो पैसा गवर्नमेंट तक पहुंच पाएगा, कहीं ना कहीं ट्रेड शुरू होगा, इन्वेस्टमेंट होगा, डेवलपमेंट होगा। तो थर्ड ऑप्शन जो है यहाँ पर कि लोगों की हैबिट होना बैंकिंग की, वो मनी मल्टीप्लायर का एक बहुत बड़ा रीजन हो सकता है। Sounds quite logical. चलिए नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं।
With reference to Indian economy, demand pull inflation can be caused और increase by which of the following. Demand pull inflation इनमें से किसकी वजह से बढ़ सकता है? डिमांड पुल इन्फ्लेशन का मतलब हम सभी को पता है, अगर किसी पर्टिकुलर चीज की डिमांड बढ़ जाती है तो उसका जो प्राइस है वो भी बढ़ जाता है, क्योंकि डिमांड बढ़ गई ना तो सप्लाई तो उतनी ही है, और सप्लाई एकदम से बढ़ाई नहीं जा पा रही है, लेकिन डिमांड एकदम से बढ़ गई तो सप्लाई उतनी रह गई, डिमांड बढ़ गई, उसकी वजह से जो इन्फ्लेशन बढ़ा that is demand pull inflation. तो डिमांड पुल इन्फ्लेशन हम लोग देखते हैं कि किसकी वजह से यहाँ पर हो सकता है। स्टेटमेंट नंबर, अ, पहला देखते हैं, एक्सपेंशनरी पॉलिसी, ठीक है, बिल्कुल लग रहा है। फिस्कल स्टिमुलस बिल्कुल लग रहा है। तीसरा इन्फ्लेशन इंडेक्सिंग वेजेस, नहीं, इन्फ्लेशन इंडेक्सिंग वेजेस की वजह से कैसे हो सकता है, बिल्कुल भी सही नहीं लग रहा है। अ, हायर परचेजिंग पावर, हाँ, अगर लोगों के पास ज्यादा पैसा है तो वो उस चीज को ज्यादा खरीदेंगे, तो ज्यादा खरीदेंगे तो डिमांड बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी तो फिर डिमांड पुल इन्फ्लेशन आएगा। यानी फोर्थ सही लग रहा है, तो फोर्थ बहुत सिंपल है और फोर्थ सही लग रहा है। एलिमिनेट करने की कोशिश करते हैं कि जहां पे फोर्थ नहीं है, ऑप्शन नंबर सी जो है यहां पर फोर्थ नहीं है, तो मतलब सी तो आपका कट हो गया। राइजिंग इंटरेस्ट रेट्स, ये तो एकदम उल्टा हो गया। अगर मैं इंटरेस्ट रेट बढ़ा दूं, मैं बैंक हूं, आप कस्टमर हैं, मैंने अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिया तो आपको मुझे ज्यादा पैसा देना पड़ेगा, यानी पर्सनल एक्सपेंसेस के लिए आपके पास पैसे कम बचेंगे, यानी आप अपने ऊपर पैसा कम खर्च करोगे, यानी आप डिमांड नहीं करोगे सामान की, डिमांड पुल इन्फ्लेशन आ ही नहीं सकती। तो यानी पांचवा जहां जहां पर है उसे हमें एलिमिनेट करना चाहिए। तो अगर ये फिफ्थ यहां पर भी आप देखते हैं और यहां पर भी देखते हैं तो बी और डी ऑटोमेटिकली आपका एलिमिनेट हो जाता है और पांच यहां पर भी है। तो एक क्वेश्चन अगर आप एक स्टेटमेंट पकड़ ले तो आपका सीधा यहां पर आंसर निकल जाता है वन, टू एंड फोर। और ये सही भी है, एक्सपेंशनरी पॉलिसी, फिस्कल पॉलिसी और हायर परचेजिंग पावर से ही यहां पर जो इन्फ्लेशन है, डिमांड पुल इन्फ्लेशन है, आपका बढ़ सकता है, राइट। ये सेम चीज है डिमांड पुल इन्फ्लेशन जो मैंने आपको बताया। इन्फ्लेशन आपको पता है होलसेल प्राइस इंडेक्स और कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है वो उसको निकालती है। डिमांड पुल इन्फ्लेशन की डेफिनेशन आप यहाँ पर देख सकते हैं। एक्सपेंडिंग इकोनॉमी है, increase government spending, overseas growth, market and government initiatives of expansionary policy etcetera etcetera. जो मैंने आपको अभी एक्सप्लेन किया उसे इकोनॉमिक टर्म में यहीं पर लिखा है, आप चाहें तो इसे वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं यहाँ पर। चलिए नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं। With reference to India consider the following statement. Retail investor through demat account can invest in the treasury bills and government of India debt bond in primary market. बिल्कुल सही है, बिल्कुल लॉजिकल ये लग रहा है स्टेटमेंट। यहां पर, यहां पर ये कहा रहा है कि रिटेल इन्वेस्टर्स जो हैं वो डीमैट अकाउंट के थ्रू ट्रेजरी बिल्स और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के डेप्ट बॉन्ड में प्राइमरी मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं? सर बिल्कुल कर सकते हैं, प्राइमरी स्टेप यही रहता है इसका। सेकंड आते हैं, the negotiated dealing system order matching.
is a government security trading platform of Reserve Bank of India. Current affairs में और इकोनॉमिक सर्वे में भी हमने इसके बारे में बात की थी। ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के सिक्योरिटी ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म के अंडर ही आता है। And third one is the Central Depository Service Limited is jointly promoted by Reserve Bank of India and Bombay Stock Exchange. नहीं सर, ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के द्वारा नहीं किया जाता। इस हिसाब से इसका जो ऑप्शन नंबर बी है, जिसमें हम लोग फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन को देखते हैं, वो यहाँ पर सही आएगा। कुछ हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं एक्सप्लेनेशन की ट्रेजरी बिल्स या टी बिल्स किसे कहते हैं। ये एक शॉर्ट टर्म डेप्ट इंस्ट्रूमेंट होता है जो गवर्नमेंट बेसिकली, अ, इशू करती है ताकि जो मनी है वो मार्केट में मनी फ्लो जो है वो बढ़ सके। टी बिल्स को प्रेजेंट किया जाता है तीन अलग-अलग टाइप में, 91 डेज के लिए, 182 डेज के लिए और 364 डेज के लिए। और नीचे जो आरबीआई है किस तरीके से ऑक्शन करता है मार्केट में ट्रेजरी बिल्स का डायरेक्टली, इसके बारे में नीचे कहा गया है डीमैट अकाउंट के थ्रू। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज हम सभी को पता है, इट इज अ गवर्नमेंट और sovereign bond an instrument of indebtedness issued by government to support government spending. Again जो जीसेक या फिर गवर्नमेंट सिक्योरिटीज हैं, गवर्नमेंट ही उसको अगेन इशू करती है ताकि जो एक्सपेंडिचर्स हैं उनको कहीं ना कहीं सपोर्ट किया जा सके। Fair enough. चलिए नेक्स्ट आते हैं हम लोग, वाटर क्रेडिट क्या होता है, बड़ा सिंपल सा है ये। वाटर क्रेडिट यहां पर देखते हैं। Uh, it put micro, so sorry, it put microfinance tools to work in the water and sanitation sector. Number two is it is global initiative launched under the aegis of World Bank, sorry, World Health Organization and World Bank. It aims to enable the poor people to meet their water needs without depending on subsidies. यहाँ पर सबसे पहली बात देखिए कि जो वाटर क्रेडिट है ना, उसको वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन या वर्ल्ड बैंक ने नहीं, इंटरनेशनल एनजीओज ने मिलकर इसको लॉन्च किया हुआ है। तो जहां जहां पर आपको सेकंड वाला स्टेटमेंट दिख रहा है वो पूरी तरीके से गलत हो जाता है, सीधे तौर पर आपका आंसर निकल जाता है वन एंड थ्री। तो वाटर क्रेडिट क्या है कि पानी और सैनिटेशन सेक्टर में ज्यादा से ज्यादा काम करना है, उसके लिए ये वाटर क्रेडिट एक इनिशिएटिव है। प्लस जो गरीब लोग हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन है, उनकी जो पानी की कमी है वो पूरी की जा सके, चाहे जितनी भी उनको सब्सिडी हमें देनी पड़े। तो यहां पर आपका स्टेटमेंट नंबर वन और स्टेटमेंट नंबर थ्री जो है वो दोनों का दोनों सही हो जाता है। एक्सप्लेनेशन हम लोग थोड़ा सा इसका देख लेते हैं। वाटर क्रेडिट ये देखिए, it is an initiative by NGO to provide loan to address this barrier of sanitation. तो ये एनजीओ के थ्रू किया गया है, इसमें वर्ल्ड बैंक का या फिर किसी और ऑर्गेनाइजेशन का कोई भी रोल नहीं है। बाकी जो चीजें मैंने आपको एक्सप्लेन की कि, अ, पानी की नीड्स पूरी करनी है, वही चीजें लिखी हैं, आप चाहें तो इसको वीडियो पॉज करके देख सकते हैं। चलिए लास्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। In India central bank functions as the lender of the last resort usually refers to which of the following. इसमें यह पूछा जा रहा है कि central bank of India that is Reserve Bank of India जो है उसे हम लोग lender of the last resort के नाम से भी जानते हैं। तो ये जो lender of the last resort है ये बेसिकली किस चीज से रिलेटेड है, थोड़ा सा लॉजिकली इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं सर। पहला लिखा है यहां पर Lending to trade and industry bodies when they fail to borrow from other sources. यहां पर एक चीज लॉजिकल देखिए, मान लीजिए कोई बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, ठीक है, बहुत बड़ी इंडस्ट्रियल बॉडी है, अगर वो लॉस में जा रही है और दूसरी जो बॉडीज हैं अगर उनको वो दूसरे सोर्सेज से पैसा नहीं मिल रहा तो क्या बैंक अपना यहाँ पर पैसा फंसाना चाहेगी, बचाना चाहेगी? थोड़ा सा इलॉजिकल लग रहा है। थोड़ा सा सेकंड नंबर पे आके देखने की कोशिश करते हैं। Providing liquidity to the bank having a temporary crisis. हाँ, अगर कोई बैंक है और उसको दिक्कत हो रही है तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बिल्कुल उसकी मदद करेगी, क्योंकि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया हर बार किसी ना किसी कमर्शियल, प्राइवेट, पब्लिक बैंक की मदद करती है जो मुश्किलों में होती है। तो यहां पर सेकंड स्टेटमेंट जो है वो पूरी तरीके से सही लग रहा है, ठीक है। तो ओनली थ्री जो दिया है वो तो आपका गलत हो गया क्योंकि वहां पर सेकंड ऑप्शन नहीं है। Lending to governments to finance budgetary deficit, government को जब भी डेफिसिट होता है बजट का, ज्यादा खर्च कर दिया, कमाया कम, तो सेंट्रल बैंक जो है उसकी मदद करती है। यानी तीसरा ऑप्शन भी यहाँ पर सही लग रहा है क्योंकि ये बहुत ट्रेडिशनल प्रोसेस है जो हम लोग देखते आ रहे हैं, ठीक है। तो टू और थ्री साथ में ऑप्शन यही वाला है और वन पहले ही इलॉजिकल लग रहा था, इस हिसाब से जो सेकंड और थर्ड ऑप्शन है वो हमारा सही होगा। जो मैंने आपको बताया वो पूरा का पूरा ये एक्सप्लेनेशन दिया है। RBI acts as lender of last resort, जिसमें हम लोग बेसिकली बैंक्स को या फिर गवर्नमेंट की मदद करते हैं, राइट। सो ये हमारे इकोनॉमी के जो क्वेश्चंस थे उनका हमारे हिसाब से जो सही जवाब है वो उसके हिसाब से हम लोगों ने एक्सप्लेनेशन दिया है। कुछ और सब्जेक्ट्स बचे हैं कैटेगराइजेशन वाइज, जिसमें हम लोग आपके लिए और नए सवाल UPSC के ही आ, उनके आंसर्स और उनके एक्सप्लेनेशन आप लोगों के सामने लेकर आएंगे। अगर आपको जितनी भी चीजें यहाँ पर दी, आ, देखी हैं आप लोगों ने, अगर आपको उसके डिटेल्ड वीडियोस देखने हैं या फिर डिटेल्ड कोर्सेज ज्वाइन करने हैं, you can contact us on this number. Thank you very much. I will see you in the next video. Thank you.